नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। दोस्तों रुख करते हैं इतिहास के सातवें दिन का जो चैप्टर है मौर्य साम्राज्य का, उसके बारे में विश्लेषण करते हैं इस वीडियो में। तो आज आप पूरा क्वेश्चन का आंसर देखिए, आंसर दीजिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये इतिहास का, तो यहाँ पे जरूर आप आंसर कीजिएगा, मुझे आशा है। और इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे दे दिया जाता है, आप टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए Education key86 पे, ठीक है। टेलीग्राम कैसे ज्वाइन करना है, तो टेलीग्राम एक एप्लीकेशन है, उस एप्लीकेशन को आप लोग डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद वहां सर्च कीजिए Education key86 और वहां आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। दोस्तों कुछ क्वेश्चन पिछली वीडियो में गलत हुए थे, उन बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो कमेंट किए थे, पर प्लीज़ आप लोग सपोर्ट कीजिए, उस वीडियो को क्वेश्चन जो गलत है उसको गलत काट दीजिएगा वहां पे, ठीक है। और जो क्वेश्चन सही है बाकी से जितने भी सारे जो क्वेश्चन है, ठीक है, उन सभी क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज का ये वीडियो। क्वेश्चन अगर कहीं भी गलती होता है तो यार मैं भी इंसान हूँ, इंसान से तो गलतियां होती ही है, पर ज़्यादा गलती नहीं होगी मैं आशा करता हूँ। मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ क्योंकि आपके जो पीडीएफ बनाने और आपके इनफैक्ट जितने भी वीडियोस में आ, कमेंट आ, मैंने देखे हैं, मैंने पीडीएफ बनाया खुद से, खुद से ही टाइप किया है सारे क्वेश्चन, कहीं से कॉपी पेस्ट कुछ नहीं है यहाँ पे। ये सारे के सारे आपको किताब के क्वेश्चन मिलेंगे, वही क्वेश्चन होते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को देखिए और सपोर्ट कीजिए, है ना। चलिए हम लेकर चलते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे माध्यम से जा सके। दोस्तों आज का पहला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा वंश सबसे प्राचीन वंश है। चलिए आंसर कीजिएगा, which of the following is the oldest of the descendant. तो यहाँ पे दोस्तों बता दें कि वंश के बारे में बात हो रही है, और एक चीज बता दें आपको कि बहुत सारे स्टूडेंट जो कमेंट कर रहे हैं कि सर इंग्लिश में, इंग्लिश में, तो वो वीडियो देख नहीं रहे हैं और प्लीज़ यहाँ कमेंट कर रहे हैं कि इंग्लिश में, तो यार इंग्लिश ये तो इंग्लिश ही तो है, ये मैंने उर्दू थोड़ी ना लिखा है, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को देखें अंत तक, सारे क्वेश्चन देख लें ताकि सारा चीज़ क्लियर हो सके आपका, ठीक है। तो आंसर है दोस्तों यहाँ पे ए मौर्य समाज, सबसे पुराना है ना, सबसे प्राचीन वंश है ये मौर्य साम्राज्य, और सबसे पहला मौर्य साम्राज्य है जो कि जितने भी इसमें से ऑप्शन में है मौर्य, गुप्त, कुषाण और कण्व, ठीक है, इनमें सबसे पुराना वंश कौन सा है तो मौर्य है, ठीक है। और बता दें कि इसका जो काल था मतलब 323 ईसा पूर्व, ठीक है, 323 ईसा पूर्व से लेकर एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक का इनका काल था, ठीक है, बिफोर क्राइस्ट, ये ईसा पूर्व यानी कि बिफोर क्राइस्ट, तो 323 बीसी टू 184 बीसी ये इनका पूरा सेशन था मौर्य साम्राज्य का, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। वहीं अगर हम बात कर लें कण्व वंश की, ये जो कण्व वंश है इसके बारे में बता दूं, देखिए ये सारी चीजें जो डेटा है ये आपको शायद पीडीएफ में ना मिल पाए, है ना, तो प्लीज यहाँ पे वीडियो देखिएगा तो इसका फायदा आपको मिल सकता है। जो कण्व वंश है और जो कुषाण वंश है इसका जो शासन शासनकाल था ये पचहत्तर ईस्वी पूर्व से लेकर, ठीक है, पचहत्तर ईसा पूर्व से लेकर तीस ईसा पूर्व तक था, ठीक है, ये बीसी क्राइस्ट, ठीक है, ये बीसी है। तो ध्यान रखिएगा ये सबसे पुराना है आप लोगों में, और पता होना चाहिए आप लोगों को जो ईसा पूर्व चलता है ये उल्टा चलता है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं, जैसे कि हम लोग कहते हैं ना कि उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर दो हज़ार दो तक, ठीक है, तो ये हमने निन्यानवे के बाद दो हज़ार दो लिखा क्योंकि ये ईस्वी चल रहा है, है ना, ईस्वी चल रहा है। और आपको बता दें कि यहाँ पे ईसा पूर्व जब लिखा रहेगा तो समझना कि ये कम रहेगा और ये ज़्यादा रहेगा, ठीक है, क्योंकि इधर से इधर की ओर जा रहे हैं हम लोग। तो ये इतने साल तक चला। और ये जो है आपका जो कण्व वंश और कुषाण वंश दोनों जो है ये इसका शासनकाल था पचहत्तर ईसा पूर्व से लेकर तीस ईसा पूर्व तक, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन यहाँ पे है इंपॉर्टेंट को, इनमें से कौन सा नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था? इनमें से किनका नाम देवनाम प्रियदर्शी, देवनाम प्रियदर्शी किसका नाम था? तो ऑप्शन है मौर्य, राजा अशोक या चंद्रगुप्त या गौतम बुद्ध का या भगवान महावीर का। तो ऑप्शन आपके सामने है, देखिए यहाँ पे बात हो रही है मौर्य साम्राज्य की, तो या तो आंसर आपका अशोक या चंद्रगुप्त से होगा, पर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम का पूछा गया है, ठीक है। ये SSC सीजीएल 2003 का क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हैं एग्जाम के पैटर्न पे जाके, ठीक है। तो इनमें से किसका नाम देव नाम प्रियदर्शनी था? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको नोट कर लीजिएगा आप लोग। आंसर है दोस्तों इट्स ए अशोक, सम्राट अशोक। जी हाँ, सम्राट अशोक जो थे उनका नाम था देवनाम प्रियदर्शी, ठीक है। <clears throat> स्वयं को अपने अभिलेखों में उन्होंने कहा था, ये नाम जो उन्होंने जो अभिलेख लिखा था उन्होंने उसमें खुद को अपने नाम को देवनाम प्रियदर्शी कहा है। और इसका राज्य अभिषेक दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व को हुआ था। किसका? तो सम्राट अशोक का। ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछेगा आगे। और इसके शिला शिलालेख जो इतिहास के लेखन के दृष्टिकोण से देखा गया है उसमें सबसे महत्वपूर्ण अगर बात की जाए तो ये दक्षिण भारत से प्रातः मास्की एवं गुर्जरा अभिलेखों में इसका नाम अशोक तथा पुराणों में अशोक वर्धन मिलता है। तो ये अशोक जो पुराने मतलब ग्रंथों में देखें तो इनका नाम अशोक मिलता है लिखा हुआ कहीं कहीं, और कुछ ग्रंथों में है इनका नाम, जो पुराने ग्रंथ हैं उनका नाम अशोक वर्धन भी देखने को मिलता है। तो ये इनके बारे में वर्णन है, ठीक है। तो देवनाम प्रियदर्शी अपने आप को खुद को कहते थे अभिलेखों में, जो भी अभिलेख लिखा करते थे इनके, ठीक है। अगला प्रश्न है कि चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य उत्तर पश्चिम में कहां तक फैला था? तो चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य जो है दोस्तों फैला था हिंद कुश पर्वत तक, ठीक है। नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, आंसर इसका डी होगा। और चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य जो उत्तर पश्चिम तक, उत्तर पश्चिम किधर होता है? तो ये भारत था, ठीक है, ये भारत था ऐसा कुछ। और उस समय ये कश्मीर वश्मीर अफगानिस्तान सारे इसमें मिले हुए थे, ठीक है। तो जब उत्तर पश्चिम किसको होते हैं ना, तो उत्तर ऊपर हुआ और पश्चिम इधर, तो ये उत्तर पश्चिम जो ये जो वाला जो एरिया था पूरा इनका, ये फैला हुआ था इनका साम्राज्य चंद्रगुप्त मौर्य का, ठीक है, इनका फैलाया हुआ था ये पूरा, क्योंकि इनका और अशोक, सम्राट अशोक का एक ही था कि एक ही ध्येय था कि अखंड भारत का सपना इन लोगों ने देखा था, ठीक है। पर अब तो भारत बहुत खंडों में बट चुका है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है कि कलिंग युद्ध किस वर्ष हुआ था, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे कलिंग का युद्ध हुआ था दोस्तों बी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व से लेकर, जी हाँ दो सौ, माफ कीजिएगा, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में ही हुआ था, यानी कि दो सौ इकसठ BC. When was the Kalinga war happen, तो answer is 261 before Christ, ठीक है, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर होगा बी, ओके। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं कि सम्राट अशोक के प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना में आई थी। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन आ, चु-, आ चुका है आपके एग्जाम में कि अशोक सम्राट के प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना के बाद आई थी। तो आंसर है दोस्तों बी, कलिंग युद्ध के बाद। नोट कर लीजिएगा, कलिंग युद्ध किसके अंतर्गत लड़ा गया था, तो सम्राट अशोक के अंतर्गत, ठीक है। और इसके बाद ही ये दो सौ इकसठ बासठ में ईसा पूर्व में हुआ था इनका युद्ध, और इसके बाद इनको सम्राट का उपाधि भी दिया गया था दो, दो सौ उनहत्तर ईस्वी में। ओके, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित ग्रंथों में से किस ग्रंथ में मौर्य वंश की जानकारी मिलती है? कौटिल्य अर्थशास्त्र, सोमदेव कृत कथा सरितासार तथा पतंजलि का महामहीभाष्य, या फिर बौद्ध साहित्य दीपवंश, महावंश, दिव्यावन, या फिर जैन साहित्य में भद्रबाहु का कल्पसूत्र, या फिर डी विदेशी यात्रियों के विवरण में। तो दोस्तों इसका आंसर नोट कर लीजिएगा इन सभी में। जी हाँ, आंसर फोर है यहाँ पे कि इन सभी में ए बी और सी डी, इन सभी में वर्णन मिलता है किसका, तो ग्रंथों में मौर्य वंश का यहाँ पे पूरा वर्णन मिलता है, क्योंकि उसके बाद ही, सम्राट के बाद ही इन सब वंशों का यहाँ पे आगमन हुआ था। तो ये लोग उस समय के इतिहास को समझते थे, जानते थे, तो उनके बारे में लिखा गया था, ठीक है, इन सभी के, इन सभी के समय, ठीक है। तो याद रखिएगा इन सभी का नाम बौद्ध, जैन और इनफैक्ट जो विदेशी यात्री थे वो भी कौटिल्य, कौटिल्य का अर्थ, अर्थशास्त्र क्या है, देखो कौटिल्य कहा जाता है चाणक्य को, नोट कर लीजिएगा, चाणक्य का दूसरा नाम है कौटिल्य, तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र में भी इनका नाम वर्णित है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस मौर्य शासक को ग्रीक लेखकों में अमित्राघात, वायु पुराण में मद्रसार, मद्रसार तथा जैन ग्रंथों में सिंहसेन का कहा गया था, यानी कि उपाधि दी गई थी। तो मौर्य शासक को ग्रीक लेखक में अमित्रघात, ठीक है, अमित्रघात, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। और वायु पुराण में मद्रसार, और जैन ग्रंथ में सिंहसेन की उपाधि दी गई थी। तो किसको दिया गया था? आंसर है बिंदुसार। बिंदुसार कौन थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र थे, ठीक है, और अशोक के पिता थे, और अशोक जो थे वो चंद्रगुप्त मौर्य के पौत्र थे, यानी कि पोते थे। अगला क्वेश्चन, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? Who was the last ruler of Maurya dynasty? तो आंसर है दोस्तों इट्स ए संप्रति, माफ कीजिएगा बृहद, बृहदत्त। बृहदत्त जो थे वो मौर्य वंश के अंतिम शासकों में से एक थे। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपका आ चुका है एग्जाम में और इसको नोट कर लीजिएगा। बृहदत्त जो थे, बृहदत्त जो थे वो मौर्य साम्राज्य के अंतिम शासक थे, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ से आपसे एक क्वेश्चन और पूछूंगा, ठीक है, कि निम्नलिखित में से कौन मौर्य वंश का संबंधित नहीं है? ऑप्शन में दूंगा, ऑप्शन है अजातशत्रु, बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर है दोस्तों इट्स ए अजातशत्रु। नोट कर लीजिएगा, अजातशत्रु जो हैं वो इनमें से मौर्य साम्राज्य के संबंधित नहीं थे। ओके, चलिए इनके बारे में बताऊंगा अभी आगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर देखिएगा कि मौर्य काल के प्रशासन की सबसे छोटी इकाई कौन सी थी? तो आंसर है दोस्तों सी ग्राम। जी हाँ, जो जिसे हम विलेज कहते हैं, मौर्य काल के प्रशासन की सबसे छोटी इकाई कहलाती थी ग्राम। ओके, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है कि सर्वप्रथम किस अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है? In which first name Ashoka get the name. तो आंसर है दोस्तों it's a C Maski. Note कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये प्रश्न पूछा भी गया है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो सर्वप्रथम किस अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है? तो वो ग्रंथ का नाम है, उस अभिलेख का नाम है मास्की। ओके, अगला प्रश्न, मौर्य काल में वेश्याओं को क्या कहा जाता था? तो ये एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और देखिए इसके साथ साथ मैं एक क्वेश्चन और पूछूंगा आपसे कि सेल्यूकस निकेटर कौन थे, उनके बारे में बताऊंगा आगे अभी। तो इसका आंसर है दोस्तों बी रूपा जीवा। जी हाँ, रूपा जीवा कहा जाता था किसको? तो कहा जाता था मौर्य काल में वेश्याओं को, ठीक है। अगला प्रश्न है, अर्थशास्त्र की रचना किसने की? तो आंसर है दोस्तों आप सभी को पता होना चाहिए, अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स के बारे में उस समय किसने बात की थी? तो कौटिल्य ने। कौटिल्य कौन थे? तो चाणक्य का दूसरा नाम था कौटिल्य, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, सिकंदर और पोरस के बीच युद्ध कहाँ हुआ था? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों और ये क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है। इससे रिलेटेड मैं एक क्वेश्चन और पूछूंगा कि सिकंदर के मृत्यु के पश्चात साम्राज्य में पूर्वी भाग किसके अधीन हो गया था? तो ये तो क्वेश्चन आपको बाद में आंसर करूंगा, पर इसका क्वेश्चन कीजिएगा, सिकंदर और पोरस के बीच युद्ध सबसे पहले हुआ था दोस्तों झेलम नदी के तट पे। नोट कर लीजिएगा कहाँ हुआ था, तो झेलम नदी के तट पे।
अब सिकंदर की मृत्यु के पश्चात जो साम्राज्य का पूर्वी भाग था वो किसके अधीन आ गया? तो वो सेल्यूकस निकेटर के नाम आ गया। और एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था कि सेल्यूकस निकेटर को किसने हराया था? तो सेल्यूकस निकेटर को हराया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन दो बारह लिखा गया है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन समझिएगा, चलिए कोई दिक्कत नहीं, नंबरिंग गलत है यहाँ पे। सेल्यूकस निकेटर को किसने हराया? तो आंसर मैंने अभी बताया आपको, it's a B Chandragupta Maurya ने। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मौर्य साम्राज्य के नहीं है? तो मौर्य साम्राज्य में से कौन नहीं है यहाँ पे? तो अजात शत्रु नहीं है। नोट कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि निम्न में से कौन विदेशी यात्री सबसे पहले भारत आया था? तो निम्नलिखित में से कौन से सबसे पहले विदेशी यात्री थे जो कि भारत आए थे? तो इसका आंसर है दोस्तों बी मेगास्थनीज, ठीक है, जो कि एक यूनानी शासक थे, ठीक है, यूनानी शासक थे कौन? सेलेकस निकेटर। इन्होंने अपने राजदूत के रूप में मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। इसने इंडिका नामक पुस्तक भी लिखी है। मेगास्थनीज की बहुत ज़्यादा फेमस पुस्तक है इंडिका, और यह पुस्तक अपने मूल रूप से उपलब्ध अभी नहीं है, ठीक है, फिलहाल अभी उसका कोई ढांचा नहीं है, पर इसके बारे में बताया जाता है कि इंडिका नाम की पुस्तक इन्होंने मेगास्थनीज ने लिखी थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कहता है कि मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? तो ऑप्शन है पाटलिपुत्रा, वैशाली, लुम्बिनी या गया। तो आंसर है इट्स ए पाटलिपुत्रा। नोट कर लीजिएगा, मौर्य साम्राज्य की मैंने पिछले बारे में बताया था कि मौर्य साम्राज्य की जो राजधानी है वो पाटलिपुत्रा यानी कि अभी का पटना है। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य के बाद सिंहासन पर कौन बैठा? तो जाहिर सी बात है उनका पुत्र ही बैठेगा। तो आंसर है दोस्तों सी बिंदुसार, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। और इनमें से अगर कोई पूछे कि बिंदुसार जो थे उनके पुत्र कौन है, तो आप बताइएगा अशोक, सम्राट अशोक, ठीक है। बिंबिसार जो था वो मौर्य साम्राज्य से रिलेटेड नहीं थे, ठीक है, इनका जो वंश था <clears throat> वो हर्यक वंश था, ठीक है, मौर्य वंश के नहीं थे, ये हर्यक वंश के थे, ठीक है। इनका आगे वर्णन है क्वेश्चन में। एक क्वेश्चन है कि मौर्य काल के दौरान स्थानिक स्थानिक कौन थे? तो मौर्य का जो क्वेश्चन ऑप्शन है जिला प्रशासक, प्रांतीय प्रशासक, ग्राम प्रशासक या नगर प्रशासक। तो आंसर है दोस्तों इट्स ए जिला प्रशासक। नोट कर लीजिएगा, मौर्य काल के दौरान स्थानिक कहे जाते थे कौन? तो ये थे दोस्तों जिला प्रशासक, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन आया हुआ है, आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा। तो ये सारे प्रश्न जो मैंने आपको यहाँ दिए हैं, ये एक भी अगर इसमें गलत होता है कहीं से भी कुछ भी, तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, हम इसको सुधार करेंगे वहाँ पे कमेंट में, पर कमेंट अच्छे से कीजिएगा, है ना। चलिए क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, आई थिंक मुझे लगता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 है कि Bimbisara was the ruler of which dynasty, यानी कि किस वंश का शासक था? तो बिंबिसार जो थे वो हर्यक वंश के थे शासक, नोट कर लीजिएगा। जी हाँ, बिंबिसार जो थे हर्यक वंश के शासक थे। इनको ही, इनको ही मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक भी माना जाता है, ठीक है। तो मगध साम्राज्य जो था इनका ही बनाया हुआ था कह सकते हैं, ठीक है। और ये हर्यक वंश से बिलोंग करते थे, मौर्य वंश से नहीं आते थे ये, ठीक है। और अगला और आखिरी क्वेश्चन है कि घटोत्कच जो थे वो किस वंश का शासक था? तो घटोत्कच के बारे में बता दें कि गुप्त वंश का संस्थापक था, श्री गुप्त था, और उसका उत्तराधिकारी वह पुत्र था घटोत्कच, ठीक है, जो कि लेकिन गुप्त वंश वाली में सबसे पहला शासक चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम मिलता है, ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम, है ना, जो आ, कौन सा वंश में बताया मैंने, तो ये वंश से बताया गुप्त वंश में। गुप्त वंश में सबसे जो प्रथम गुप्त चंद्रगुप्त प्रथम, ये चंद्रगुप्त मौर्य नहीं थे, याद रख लीजिएगा, चंद्रगुप्त प्रथम, है ना, प्रथम जो था वो आ, किसके, तो गुप्त वंश के पहले शासक बताए जाते हैं। और गुप्त वंश का संस्थापक जो था श्री गुप्त थे और उनका उत्तराधिकारी बना उनका पुत्र घटोत्कच, ठीक है। तो ये कब से कब तक था, तो 290 बिफोर क्राइस्ट से लेकर 305 बिफोर क्राइस्ट तक इनका शासन था, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही था इस पूरे सिनारियो में, आंसर है ए। और आप हमारे साथ यहाँ बने रहे उसका बहुत बहुत धन्यवाद। अब कुछ प्रश्न यहाँ पे मैं और बोलना चाहूँगा और आपसे आंसर लेना चाहूँगा, वो कमेंट कीजिएगा लास्ट में। तो चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म कब हुआ था, इसका आंसर कीजिएगा आप लोग। तो चंद्रगुप्त मौर्य का अगर क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा हुआ सीजीएल 99 में, ठीक है, तो ये आंसर कीजिएगा 340 ईसा पूर्व चंद्रगुप्त मौर्य का, ठीक है। ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन है कि चाणक्य किस नाम से जाने जाते थे, तो मैंने अभी बताया आपको कि कौटिल्य, ठीक है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बोल रहा हूं, फटाफट आप लोग ध्यान दीजिएगा। एक क्वेश्चन मैं बोलूंगा कि बिंदुसार ने अशोक को किस विद्रोह को समाप्त करने के लिए उनको भेजा था, तो बिंदुसार ने सम्राट अशोक को भेजा था तक्षशिला, है ना। तक्षशिला का नाम सुनोगे, तक्षशिला का नाम सुनोगे आप लोग इनकी वर्णन में, ठीक है। तो तक्षशिला का युद्ध समाप्त करने के लिए अशोक को भेजा गया था बिंदुसार के द्वारा, ठीक है। और एक क्वेश्चन था दोस्तों, मैं आपसे इंपॉर्टेंटली पूछूंगा ये क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन आया हुआ है कि चंद्रगुप्त मौर्य के बाद सिंहासन पर बैठने वाला कौन था, तो आंसर है बिंदुसार, ये आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। तो दोस्तों जितने भी प्रश्न हमें मिल पाए थे मौर्य साम्राज्य से, जितने भी क्वेश्चन मैंने बनाए थे आपके लिए, वो सभी आप तक पहुंचा दिए हैं। और प्लीज़ इस वीडियो को देखिएगा अंत तक, शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा वीडियो को। और आज के लिए इतना ही, हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसका पीडीएफ थोड़ी देर के बाद आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, तो प्लीज़ जाके टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए आप लोग, है ना, मोबाइल में डाउनलोड करके। चलिए बाय बाय, टेक केयर।